नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Winners Education Point पर। आज का जो वीडियो है वह आपके लिए बहुत ही उपयोगी है क्योंकि इसमें सभी सरकारी नौकरियों के लिए जो प्रावधान आया है उससे संबंधित सूचना जारी की गई है। सरकारी नौकरी के लिए अब परीक्षा पैटर्न में एवं मेरिट के आधार पर कुछ बदलाव किया गया है। चलिए देखते हैं हमारे इस वीडियो को। क्लास थ्री और फोर के पदों पर भर्ती दसवीं बारहवीं मेरिट के आधार पर होगी। यह बड़ा बदलाव मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा किया गया है। क्लास थ्री और फोर की जो पोस्टें हैं उन पर जो भर्ती होगी वह दसवीं और बारहवीं के मेरिट के आधार पर की जाएगी। तो जिनके दसवीं बारहवीं में अच्छे परसेंटेज हैं उनके लिए खुशखबरी है एवं अन्य छात्र भी अपने निरंतर प्रयास में लगे रहें। जीएडी ने विभागों और कलेक्टरों से पाँच दिन में मांगी खाली पदों की जानकारी। जीएडी ने विभागों कलेक्टरों से पाँच दिन में मांगी खाली पदों की जानकारी। अब इस न्यूज को विस्तार से देखते हैं। बढ़ती बेरोजगारी के बीच राज्य सरकार ने सरकारी नौकरी में भर्तियों के मामले में एक बड़ा बदलाव किया है। प्रदेश में क्लास थ्री और क्लास फोर के पदों पर अब परीक्षाओं के जरिए नहीं बल्कि दसवीं और बारहवीं के मेरिट के आधार पर भर्ती की जाएगी। सामान्य प्रशासन विभाग ने इस बारे में आदेश जारी कर दिए हैं। आदेश के साथ ही विभिन्न विभागों और कलेक्टरों से खाली पदों की जानकारी 11 अगस्त तक भेजने को कहा है। गौरतलब है, अभी तक प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड अलग-अलग विभागों में इस तरह के पदों के लिए परीक्षा आयोजित करता था। इसी साल जनवरी में बोर्ड ने ग्रुप दो के विभिन्न पदों के लिए परीक्षा ली थी, जिसका रिजल्ट अभी तक घोषित नहीं किया गया है। इसमें सत्तर हजार से ज़्यादा युवा बेरोजगार शामिल हुए थे। शैक्षणिक मामलों के जानकार रमाकांत पांडे के मुताबिक प्रदेश में हर साल दसवीं बारहवीं की परीक्षा में रेगुलर और प्राइवेट स्टूडेंट्स के तौर पर 10 लाख से ज़्यादा स्टूडेंट्स शामिल होते हैं। तो यह पद आएंगे दायरे में क्लास थ्री और क्लास फोर के लिए कौन-कौन से पद दावेदार आएंगे उन पर भी हम चर्चा करेंगे। तो क्लर्क कैटेगरी में सहायक ग्रेड तीन, कार्यालय सहायक, peon, data entry operator, assistant auditor, class three के पदों पर भर्ती के लिए और सीपीसीटी यानी कंप्यूटर दक्षता परीक्षा पास होना जरूरी है। केवल आपका दसवीं बारहवीं में अच्छे परसेंटेज होना अनिवार्य नहीं होगा, साथ ही साथ आपको सीपीसीटी यानी कंप्यूटर दक्षता परीक्षा पास होना अनिवार्य होगा। तो यदि आपके दसवीं बारहवीं में अच्छे परसेंटेज हैं और आप ग्रुप तीन या चार के पदों पर भर्ती के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आप कंप्यूटर में दक्षता प्राप्त कर लें, अपनी टाइपिंग स्पीड को क्लियर कर लें, तो आपका भी इसमें हो जाएगा और आपको अपने कंप्यूटर सीपीसीटी टेस्ट को पास करना लेकिन अनिवार्य होगा। तो प्रमुख रूप से जो बातें आई हैं कि सरकारी नौकरी की भर्ती प्रक्रिया में बड़ा बदलाव किया गया है। क्लास थ्री और चार के पदों पर भर्ती दसवीं बारहवीं में मेरिट के आधार पर होगी। और इस न्यूज़ के द्वारा हम आपको बता रहे हैं कि आप यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सर्वप्रथम आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एवं शेयर करें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स जाकर Instamojo के लिंक से आप हमारे मुख्य परीक्षा के नोट्स भी परचेस कर सकते हैं, प्रारंभिक परीक्षा के नोट्स भी परचेस कर सकते हैं। तो प्रमुख बात जो ये आई है कि क्लास थ्री और चार के पदों पर भर्ती दसवीं बारहवीं के मेरिट के आधार पर होगी, लेकिन एक शर्त और रखी गई है कि आपको कंप्यूटर दक्षता परीक्षा अर्थात सीपीसीटी क्लियर होना अनिवार्य रहेगा। साथ ही बेरोजगारी के बढ़ते मामलों को देखकर सरकार ने फैसला लिया है और जीएडी ने विभागों और कलेक्टरों से पाँच दिन में मांगी है खाली पदों की जानकारी। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे इस वीडियो को देखने के लिए। हम आशा करते हैं आगे भी हमारे साथ यूँ ही बनी रहेंगी।